Hello everyone, this is Priya Mishra and welcome to JR Tutorials. तो कैसे हो गाइस? I hope सभी मजे में होंगे और बढ़िया तरीके से यूटी की तैयारी कर रहे होंगे। सो यूटी का पूरा पोर्शन बढ़िया तरीके से कंप्लीट हो चुका है हमारे इस चैनल के ऊपर। आपके ज्योग्राफी का, आपके हिस्ट्री का, मैथ्स, साइंस, सारे सब्जेक्ट्स आपके कंप्लीट हो गए। ज्योग्राफी के हमने टू चैप्टर्स को बढ़िया तरीके से कंप्लीट कर दिया है। साथ ही साथ आपका हिस्ट्री का तीन चैप्टर बढ़िया तरीके से कंप्लीट हो गया। दो चैप्टर दो चैप्टर्स जा चुके हैं, थर्ड चैप्टर भी अभी आपको वन बाय वन मिलते रहेगा और उससे भी आपका थर्ड चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इजी, सिंपल और बहुत ही छोटा चैप्टर है, तो आपको लर्न करने में भी बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। एंड then हमारा पॉलिटिकल साइंस जो कि चल रहा है आपका day by day. So political के पॉलिटिकल साइंस के सब्जेक्ट में हमने कितना लेक्चर कंप्लीट कर लिया, हमने तीन लेक्चर कंप्लीट कर लिया है चैप्टर नंबर वन का, ठीक है। सो सबको आपको I guess सारे जितने भी स्कूल के बच्चे हैं सभी को टेंथ स्टैंडर्ड के यूटी एग्जाम में वह एक ही आता है, आप लोगों को पॉलिटिकल साइंस का एक ही चैप्टर आता है। I guess सही है कि एक ही चैप्टर आता है। अगर एक से ज्यादा चैप्टर आता है तो मुझे आज की आज आप कमेंट सेक्शन में बता दो, तो फिर फटाफट से हम उस चैप्टर को भी कंप्लीट कर लेंगे। ओके, चलो, सो स्वागत है आपका हमारे इस लेक्चर में जिसमें टेंथ स्टैंडर्ड पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर नंबर वन को हम स्टडी करने वाले हैं। तो chapter name is working of the constitution. हमारे संविधान का कारभार किस तरह से चलता है, इस चैप्टर के अंदर हमने बहुत सारे टॉपिक्स को पढ़ा हुआ है, समझा हुआ है कि इस टॉपिक में, कि इस चैप्टर के अंदर हमें कौन-कौन सी चीज़ों के बारे में पढ़ना है, हमारा संविधान, हमारा संविधान में कौन-कौन से रूल्स है, कौन-कौन से रेगुलेशंस है, उनको हमें किस तरह से फॉलो करने पड़ते हैं, किसके लिए कौन से रूल्स बनाए गए हैं, किसके लिए कौन से रूल्स को फॉलो करना है, ये सारी चीज़ों के बारे में हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा हुआ है in previous to previous lecture, ठीक है। सो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, ये तीनों लेक्चर को बढ़िया तरीके से देखो और आज का लेक्चर फोर्थ लेक्चर है एंड इसके लास्ट वाले लेक्चर में, इसके नेक्स्ट वाले लेक्चर में आपको लास्ट टॉपिक मिलेगा जो कि पूरा कंप्लीट हो जाएगा, जिसके साथ हमारा ये फर्स्ट चैप्टर, ठीक है। थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है बट मैंने लेक्चर्स ऐसे बनाए हैं कि आप लोगों को इजीली समझ में आ जाएगा। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने डेमोक्रेसी के बारे में देखा, हमारे लोकतंत्र के बारे में देखा है, ये सारे टॉपिक्स को हमने कंप्लीट कर लिया है। एंड नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या था कंप्लीट, हमने जिसको प्रीवियस लेक्चर में हाफ कंप्लीट किया था और आज के लेक्चर में हम हाफ उसको, उसका टॉपिक जो बच गया था उस टॉपिक को बढ़िया तरीके से कंप्लीट करने वाले। सो कौन सा टॉपिक है ये? Social justice and equality. Social justice and equality. इससे हमें तुरंत, हमें इसे पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, हमें इससे तुरंत क्या समझ में आता है कि हमारे संविधान के अंदर हमारे जो लोग हैं, हमारे लोकतंत्र के अंदर कौन-कौन से सोशल जस्टिस, लोगों के, लोगों को जस्टिस दिलाने के लिए कौन-कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए गए थे जिससे लोगों को सुविधाएं हो। जो अपर कास्ट के लोग हैं, जो लोअर कास्ट के लोग हैं, जिन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है, वो उन्हें कौन-कौन से रूल्स को फॉलो करना है, ये सारी चीज़ों के बारे में हमने प्रीवियस लेक्चर में भी पढ़ा हुआ था और आज के लेक्चर में भी हम कंटिन्यू करने वाले हैं एंड then over करेंगे हम इस सोशल जस्टिस एंड इक्वालिटी इस टॉपिक को। ओके, तो इस टॉपिक के अंदर हमने कौन से टॉपिक को पढ़ा था पिछले लेक्चर में? Policy of reservation of seats. ठीक है, सीट्स को किस तरह से रिजर्व किया जाता है, कौन से लोगों के लिए रिजर्व किया जाता है, किस फील्ड में रिजर्व किया जाता है, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। साथ ही साथ उसे आ, लोग और उसे लोगों को किस तरह से फॉलो भी करना पड़ता है कि अगर किसी के लिए कोई चीज़ बनाई गई है, किसी के लिए कोई रूल बनाया गया है, तो उस रूल को सभी लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। अगर उन्होंने फॉलो नहीं किया तो उनके ऊपर क्या होगी, कानूनी कार्यवाही होगी। मतलब उनके ऊपर जो गवर्नमेंट है, जो पुलिस है, वो क्या करेगी, कार्यवाही करेगी, उन्हें जेल में डालेगी, उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। ठीक है, तो इस तरह की सारी चीज़ें हमने यहाँ पे पढ़ा हुआ है, हमने यहाँ पे समझा हुआ है। ठीक है, तो इसी इसी टॉपिक के अंदर हमारा नेक्स्ट आ जाता है, हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जो दो टॉपिक हमने कंप्लीट किया था, हमारा थर्ड टॉपिक क्या है, प्रोविजन फॉर माइनॉरिटीज। ठीक है, माइनॉरिटीज का मतलब, मेजॉरिटी का मतलब, मेजॉरिटी विंस सुना है ना, मेजॉरिटी विंस, माइनॉरिटी क्या होगा? सो, माइनॉरिटी का मतलब जो आ, जो जिन जिन लोगों की जनसंख्या, जिन लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा कम, ऐसे बहुत सारे कास्ट है हमारे इंडिया के अंदर। हमारा इंडिया बहुत ज़्यादा लोकतंत्र वाला देश है, बहुत ज़्यादा बड़ा लोकतंत्र है हमारे इंडिया का, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, बहुत ज़्यादा पब्लिक रहती है यहाँ पर, और बहुत ज़्यादा कास्ट है यहाँ पर, बहुत सारे अलग अलग कास्ट है, हिंदू भी रहते हैं, मुस्लिम भी रहते हैं, सिख, ईसाई, सारे धर्म के लोग रहते हैं और सभी धर्म के लोग बढ़िया तरीके से रहते हैं। ठीक है, तो इसमें से हिंदुओं की जो जनसंख्या है, क्योंकि जो भारत देश है हमारा, भारत देश हिंदुओं का देश है। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि भारत में हिंदुओं की जनसंख्या जो है वो बहुत ज़्यादा जनसंख्या है हिंदुओं की, और इसकी वजह से जो बाकी अदर कास्ट के लोग हैं, अदर रिलीजन के लोग हैं, उनकी थोड़ी थोड़ी सी जनसंख्या कम है। जैसे अगर आप मोमेडियंस का ले ले, मुस्लिम की जनसंख्या ले ले, तो मुस्लिम की जनसंख्या पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, बट इंडिया के अंदर थोड़ी सी कम है। ठीक है, सो इसकी वजह से क्या हो जाता है, ये थोड़े से माइनॉरिटीज़ में आ जाते हैं। उसी तरह से जो सिख धर्म के लोग हैं, या फिर जो ईसाई धर्म के लोग हैं, या फिर जो जैन धर्म के लोग, जैन जैन बुद्धिस्ट, ऐसे जैन धर्म के जो लोग हैं, बहुत तो आप लोगों ने देखा होगा उनके में बहुत सारी चीज़ें, वो लहसुन प्याज ये सारी चीज़ें नहीं खाते, वो एकदम वाइट वाइट वस्त्र पहनते हैं। तो ये सारे जो ये जो रिलीजन है, ये जो कास्ट है इनका जैन धर्म, इस धर्म के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा उनकी पॉपुलेशन कम हो गई है, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये जो अलग अलग जो लोग हैं, ठीक है, हमारे इंडिया के अंदर जो जिनकी माइनॉरिटी संख्या, जनसंख्या जिनकी माइनॉरिटीज़ में आती है, मतलब कि उनकी संख्या कम है हमारे देश के अंदर, तो उन्हें इक्वालिटी मिले, उनके साथ कोई भी अनफेयर ना हो कि हाँ हिंदुओं को बहुत ज़्यादा कुछ मिले और दूसरे कास्ट के लोगों को कम चीज़ें मिले, कम सुविधाएं मिले। तो इसकी वजह से क्या हो गया, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाए गए जिसकी वजह से क्या हो सके, जो बाकी माइनॉरिटीज़ वाले जो कास्ट है उन्हें भी इक्वालिटी मिल सके, उन्हें भी जस्टिस मिल सके, उनके साथ कोई भी तरह का भेदभाव ना किया जाए कि हाँ आप इस जगह पर नहीं पढ़ सकते या फिर आपकी संख्या कम है तो इसकी वजह से उन्हें साइड कर दिया जाए। तो इस तरह की बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता और इसकी वजह से क्या किया गया, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाए गए जिसे क्या करना पड़ता है, सभी लोगों को पूरे इंडिया के अंदर सभी लोगों को क्या करना पड़ता है, फॉलो करना पड़ता है, जिसकी वजह से क्या करे, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बढ़िया तरीके से चले, हमारा संविधान, हमारा लोकतंत्र बढ़िया तरीके से चले और इसमें कोई भी बाधा ना आए, कोई भी परेशानी ना आए, ठीक है। देखो बच्चों, आप लोग बहुत सारे हो ऐसे जो आप कमेंट करते हैं कि हमें हिंदी में भी पढ़ाओ, तो बच्चों यहाँ पे पूरा एक्सप्लेनेशन हिंदी में ही होता है। तो आप लोगों को हिंदी के टेक्स्ट बुक लो या फिर इंग्लिश का टेक्स्ट बुक लो या फिर आप सेमी वाले हो या मराठी मीडियम के हो, तो आप सभी का यहाँ पे कवर हो जाएगा, because Hindi language सभी को समझ में आता है। जो इंग्लिश मीडियम के हैं प्रॉपर उन्हें भी हिंदी लैंग्वेज बढ़िया तरीके से समझ आता है, जो हिंदी मीडियम के हैं या फिर जो मराठी मीडियम के हैं उन सभी को अच्छी तरह से हिंदी समझ में तो आता ही है। तो जब अगर मैं एक्सप्लेन ही हिंदी में कर रही हूँ तो क्या फ़र्क पड़ता है, यहाँ पे कोई ऐसा तो है नहीं कि इंग्लिश में पूरा फ्लुएंट इंग्लिश में एक्सप्लेनेशन हो रहा है जिसकी वजह से आप सभी को समझ में नहीं आता है, ठीक है। सो इसकी वजह से अगर आप हिंदी मीडियम के हो तो भी आप सारे लेक्चर्स को फॉलो कर सकते हो, सारे लेक्चर्स को देख सकते हो, और तभी भी अगर आपको कोई परेशानी हो तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है। चलो, सो आपका हिंदी में भी यहाँ पे कवर हो जाता है। मैंने बहुत सारे कमेंट्स देखे थे इसीलिए मैंने अभी आप लोगों को बताया ये चीज़, ठीक है। सो आप हिंदी मीडियम के हो तो भी आपका यहाँ पे कवर हो जाएगा अगर आपने ध्यान से सारी चीज़ों को सुना तो। मैं जितनी भी इंग्लिश के वर्ड्स है उसे हिंदी में तोड़ के कन्वर्ट करके आपको समझाती हूँ, ठीक है। चलो, सो हम टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। सो उनके साथ कोई भी भेदभाव ना किया जाए, उनके अलग ना किया जाए, दूसरे लोगों से उन्हें अलग ना किया जाए और उन्हें कम अपने आप में कम फील ना हो, इसकी वजह से क्या किए गए, बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को बनाए गए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, जिसकी वजह से उन्हें इक्वालिटी मिल सके, उन्हें पूरी तरह से सारी सुविधाओं का आ, बोलते हैं ना, आ, सारी सुविधाएं उन्हें भी मिल सके, ठीक है। सो इस तरह से उनके लिए भी कुछ सीट्स रिजर्व रहती है, जिनकी संख्या, जिनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा कम होती है उनके लिए बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल होती है, बहुत सारी चीज़ें बनाई गई है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जिसके रिगार्डिंग उन्हें कुछ चीज़ें मिलती है, कुछ चीज़ें उनके लिए प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। सो इस टॉपिक के बारे में आप और भी ज़्यादा स्टडी कर सकते हैं, बट इस टॉपिक को इसी तरह से आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना, ठीक है, समझ में आना चाहिए आपको। ओके चलो, सो आई होप सो इतना आपको क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, laws relating of relating to women, ठीक है। वुमेन्स के लिए जो अलग अलग लॉज बनाए गए हैं, अलग अलग, जैसे अगर आप लोगों को वुमेन्स का वुमेन्स समझ के उनके लिए लॉ बोला समझ के ही आपको तुरंत से समझ में आ जाएगा कि क्यों उनके लिए लॉज बनाए गए, क्योंकि उन्हें कभी भी आज तक अभी के टाइम पर भी ऐसा होता है कि उन्हें इक्वल ट्रीट नहीं किया जाता है, मेन के इक्वल नहीं माना जाता है। वुमेन्स को ऐसा ट्रीट किया जाता है कि वो बहुत कम है और मेन बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, मेन से ही पूरा कंट्री चलता है, पूरा देश पूरा वर्ल्ड लड़कों की वजह से ही चल रहा है, वुमेन्स बहुत ज़्यादा पीछे है। इस चीज़ को इस चीज़ को इक्वल करने के लिए, वुमेन्स को आगे ले जाने के लिए कुछ बहुत अच्छे अच्छे रूल्स को बनाए गए, जैसे हमारा seventy seventy three and seventy fourth जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हमारा कुछ रूल है जिसके अकॉर्डिंग क्या किया जाता है, वुमेन्स को थर्टी थ्री परसेंट सीट्स अवेलेबल होती है वुमेन्स के लिए, पर्टिकुलर सिर्फ और सिर्फ वुमेन्स के लिए थर्टी थ्री परसेंट सीट्स रिजर्व रहती है, और उसे बढ़ाकर कुछ जो अलग अलग जो स्टेट है उसे क्या कर दिए गए हैं, उसे fifty percent, forty percent, fifty percent seats women के लिए, मतलब कि मेन के इक्वल ही सीट्स वुमेन के लिए भी अवेलेबल कर दी गई है हर पर्टिकुलर प्लेस में। जैसे अगर कोई वोटिंग के लिए खड़ा हो रहा है तो उसके अंदर भी, या फिर अगर कोई शिक्षा गेन कर रहा है, अगर कोई पढ़ाई कर रहा है तो उसे भी इक्वल ट्रीट किया जाता है। इनफैक्ट वुमेंस को अभी के टाइम पर थोड़ी बहुत सुविधाएं मिल रही है। अगर मैं एग्जाम्पल ले लूँ ना, तो अभी हमारे क्लास में ऐसा होता है ना कि कुछ तो मेरे फ्रेंड्स हैं वो लड़ रहे थे हमसे, क्योंकि अभी हम जाते बस से कॉलेज जाती हूँ मैं, ठीक है। तो क्या होता है कि ना हमारे लिए जो S T S S T bus होता है, गवर्नमेंट का जो बस होता है, लाल डब्बा जिसे बोलते हैं, तो मैं उसी से जाती हूँ, क्योंकि बिकॉज हम बहुत ज़्यादा रिच तो है नहीं, हमें पब्लिक व्हीकल का ही यूज़ करना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। सो क्या होता है कि ना जो बस से हम जाते हैं ना, तो वहाँ पे बॉयज़ के लिए ना ट्वेंटी रुपीज़ है फ़ी, जो टिकट का जो चार्ज होता है वो ट्वेंटी रुपीज़ है, और गर्ल्स के लिए टेन रुपीज़ है। तो सबसे ज़्यादा ना बस के अंदर गर्ल्स ही दिखाई देती है। तो वैसे लड़के चिढ़ते हैं कि क्या है ये लोग को हमेशा सुविधाएं मिलती है, ये लोग के लिए सारी चीज़ें। बट ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है, क्योंकि पहले के टाइम पर इतनी सारी असुविधाएँ उनके उनके ऊपर की गई है, उन्हें इस तरह की चीज़ें ट्रीट किया गया है। जैसे अगर गर्ल्स का एग्जाम्पल ले ले तो उनके साथ बहुत ज़्यादा सेक्सुअल हैरेसमेंट भी हो चुका है, जैसे आप लोग समझ सकते हैं। ये सारी चीज़ों से आप लोग को समझ में तो इतना आता ही होगा, क्योंकि अभी आप लोग बड़े हो चुके हैं, तो आप लोगों को भी इतना समझ में आता होगा कि घर में भी लोगों के साथ कितनी कितनी बुरी तरह से उसे ट्रीट किया जाता है। ऐसी बहुत सारी वुमेन्स थी जिन्होंने क्या किया है, इनके ऊपर बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाया हुआ है। आप लोगों ने आए दिन न्यूज़ में भी, अभी भी अभी के टाइम पर जब इतना ज़्यादा देश डेवलप हो गया है, तभी भी अभी आप देखते होंगे तो टीवी पे आप लोगों को आए दिन कुछ ना कुछ न्यूज़ मिलता ही होगा कि वुमेन्स के साथ ऐसा हो गया, किसी लड़की के साथ ऐसा हो गया, किसी वुमेन के साथ ऐसा हो गया, उसे दहेज के लिए मारा गया, पीटा गया, उसे जला दिया गया, इस तरह की बहुत सारे केसेस सामने आते हैं अभी के टाइम पे भी सोचो तो पहले के टाइम पे इतने साल पहले सोचो सत्तर पचहत्तर साल पहले कितना ज़्यादा प्रॉब्लम होता था, कितना ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस किया होगा वुमेंस ने। तो इस तरह की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता था वुमेंस को। अलग अलग जो उनके लिए जो बनाए गए कानून थे कि उन्हें घूंघट में ही रहना है, उन्हें घूंघट से बाहर नहीं निकलना है, उन्हें शिक्षा नहीं गेन की, उन्हें पढ़ाई लिखाई का अधिकार नहीं होता था, बिल्कुल भी पढ़ाई का अधिकार नहीं होता था, उन्हें लिटरेचर बिल्कुल भी वो पढ़ाई नहीं कर सकते, उन्हें सिर्फ और सिर्फ घर में रहो। उनकी बारह या तेरह पंद्रह साल की एज होती थी, तुरंत उनकी शादी कर दी जाती थी और शादी करके दूसरे के घर में भी जाओ, चूल्हा बर्तन कपड़े यही सब करो और बच्चे पैदा करने की मशीन बन जाओ, लाइन लगाओ बच्चों की, बस इतना ही काम उन्हें दिया जाता था। जिसकी वजह से क्या होता था कि वुमेन्स के वुमेन का जो डेथ लेवल भी है, उनकी बीमारियां भी बहुत ज़्यादा होती थी, उन्हें सही इलाज भी प्रोवाइड नहीं किया जाता था, उन्हें बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह से ट्रीट किया जाता था क्योंकि वो पढ़ी लिखी नहीं होती थी, उन्हें अलग अलग बाहर की दुनिया का कोई भी ज्ञान नहीं होता था, तो उनके साथ बहुत ज़्यादा बुरा बर्ताव किया जाता था। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हमारे इंडिया के अंदर बहुत पहले से होती आ रही है और अभी तक भी बहुत सारे ऐसे गांव के लोग हैं जिनकी सोच अभी भी इसी तरह की है कि लड़कियां पढ़ के क्या करेगी, अरे लड़कियां पढ़ेगी तभी तो तुमको पढ़ाएगी, है कि नहीं। सो ऐसी बहुत सारी तरक्की करके लड़कियों ने सबकी मुंह बंद कर दिया है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा तरक्की गेन किया हुआ है। सो अभी के टाइम पर बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रही है लड़कियां। सो इनके लिए बहुत ज़्यादा कानून भी बनाए गए हैं, जैसे बहुत सारे अलग अलग, अगर रेलवे टिकट भी ले ले आप लोग तो रेलवे में भी उनके लिए छूट दी गई है, लड़कियों को हम ज़्यादातर फिफ्टी परसेंट ऑफ होता है, बस के लिए भी फिफ्टी परसेंट बताया ना मैंने, बस के लिए भी फिफ्टी परसेंट ऑफ होता है, ट्रेन के लिए भी उन्हें फ्री होता है ट्वेल्थ क्लास तक I guess पूरा टोटल फ्री होता है, ट्वेल्थ के बाद उनके लिए फिफ्टी परसेंट का छूट दिया जाता है। साथ ही साथ उनके लिए बहुत सारे अलग अलग कानून हो कानून बनाए गए, जैसे सुकन्या योजना, ये सब इस तरह के बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस, ऐसे बहुत सारे नए नए कानून बनाए गए जिसकी वजह से क्या किया जाए, गर्ल्स की प्रगति की जाए। लोगों को, लोग पहले बे, बेटी पैदा होती थी तो उसे मार दिया जाता था, ठीक है, ताकि उनके ऊपर खर्च ना करना पड़े। तो इस तरह से उनको बढ़ाने के लिए, लड़की की लड़कियों की पॉपुलेशन को बढ़ाने के लिए इस तरह के अलग अलग कानूनों को बनाया गया, जिसकी हेल्प से क्या करे, लड़कियां भी प्रगति कर सके। उनके लिए गवर्नमेंट द्वारा बहुत सारे सीट्स, इलेक्शन हो जाए या फिर हॉस्पिटल हो जाए या फिर बहुत सारे अलग अलग सेक्टर्स हो जाए, उन सभी सेक्टर्स में जितनी भी शिक्षा से रिलेटेड सेक्टर्स है, कॉलेज हो गए, कॉलेज में भी थोड़ा सा बहुत ऑफ होता है, ऐसे कुछ गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ पे वुमेंस के लिए फिफ्टी परसेंट ऑफ होता है, या फिर अगर कोई बड़ा, अगर आपने एग्जाम वगैरह भी ले लिया, NEET, J double E, C E T, तो उसमें भी गर्ल्स के लिए दो तीन सौ रुपये ऑफ होता है, बॉयज़ के लिए दो तीन सौ रुपये ज़्यादा होता है। ठीक है, तो इस तरह से बहुत सारे फ्रीडम, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे अलग अलग लॉज बनाए गए थे जिसकी वजह से क्या हो सके, गर्ल्स को बहुत ज़्यादा सुविधाएं हो सके और उन सुविधाओं की वजह से वो क्या करे, शिक्षा गेन कर सके और देश के लिए तरक्की कर सके, देश में अपने लिए तरक्की कर सके और देश को भी वो क्या करे, आगे लेके जाओ। और बहुत सारी गर्ल्स लेके भी जा रही है, ठीक है। सो आई होप सो आप सभी को इतना टॉपिक तो बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। आज इसी के साथ हमारा टॉपिक टू भी क्या हो रहा है यहाँ पे क्लियर हो गया, हमारा ये वाला टॉपिक भी यहाँ पे हमारा फर्स्ट टॉपिक भी कंप्लीट हो गया। और अगर अभी भी आप लोगों को डाउट है तो आप यहाँ पे मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं, मैं रिप्लाई करूंगी। और इसके आगे का जो हमारा लास्ट टॉपिक है, थर्ड टॉपिक, उसे हम लोग कंप्लीट करेंगे हमारे लेक्चर नंबर फाइव में। ओके, आई होप सो आप सभी को बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर से करना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से करना और सारे दोस्तों को शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है। चलो सो तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ।